हे स्टूडेंट, आज आपके सामने क्लास टेंथ में है तो जरूर आप हिस्ट्री रहिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आज सॉल्व करने वाला हूं, जो कि एक बार मैं बता भी चुका हूं, आज दूसरी बार इसको मैं बताना चाह रहा हूं और बहुत ही फास्ट तरीके से बताऊंगा। एक बार आप मेरा लेक्चर सुन लीजिएगा, उसके बाद आप समझ जाएंगे कि आखिर क्वेश्चन कौन से आपके आने वाले हैं। ये आपका साइंस का क्लास टेंथ का यूपी बोर्ड से रिलेटेड है। अगर आपको अदर क्लासेज में आता है तो कोई दिक्कत नहीं, यूपी बोर्ड क्लास टेंथ में आपका ये क्वेश्चन पूरा का पूरा आप रेडी कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें आपको अलग-अलग प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे या आपको पूरा का पूरा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन आपका होगा कुछ इस तरीके से। क्वेश्चन आपका होगा जैसे कि रासायनिक समीकरण या रासायनिक अभिक्रिया, क्या रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया हो गया। तो रासायनिक अभिक्रिया आपको बताना होगा कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो आपको बताना हो सकता है कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, या फिर इसी में जोड़ करके आपको बताना होगा कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार का होता है, कितने प्रकार का होता है, कितने प्रकार का होता है, ठीक है, या फिर सभी का उदाहरण सहित, सभी का उदाहरण सहित, उदाहरण, उदाहरण सहित समझाइए, ठीक है, समझाइए, ठीक है, ये हो सकता है। तो इस तरीके क्वेश्चन कुछ भी पूछा जाएगा, ध्यान देना आपको क्या है वो मैं बताऊंगा। यहाँ पर आपको जो समझने वाली बात है वो है आपको रासायनिक क्रिया समझना है कि रासायनिक अपक्रिया किसे कहते हैं, ठीक है। तो रासायनिक अपक्रिया आपको समझना है, कंप्लीटली आपको समझना है, जैसे भी यहाँ पर आपको बताया जाए उस तरीके से समझना है या आपको जैसे भी समझ में आता है। तो चलिए हम यहाँ पर आपको सारा डिटेल में बताते हैं आपको अगले पेज पर। इस पेज को मैं थोड़ा यहाँ पर कर लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पर कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा हो तो देखना है आपको क्या-क्या चीज़ें बताते हैं, आपको बहुत ही आराम तरीके से बताएंगे। सबसे पहला काम है आपको पढ़ना है रासायनिक अभिक्रिया। क्या पढ़ना है आपको? रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, ये पढ़ना है। रासायनिक अभिक्रिया क्या है? रासायनिक अभिक्रिया क्या है? रासायनिक, इसमें रासायनिक अभिक्रिया आप समझे होंगे। रासायनिक अभिक्रिया कोई भी हो कि जिसमें रासायनिक मतलब केमिकल रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन मतलब कोई भी केमिकल होता है। केमिकल में आपको कई प्रकार के केमिकल हो सकते हैं, केमिकल में आपको कोई भी तत्व हो सकता है, कोई भी आपका यौगिक हो सकता है, पदार्थ हो सकता है। तो मतलब इसमें आपका जब अभिक्रिया होती है तो इसमें आपका एक या एक से अधिक होंगे, दो या दो से अधिक होंगे, ये तो पक्का है। या तो आपका एक होगा, ध्यान दीजिएगा इसमें आपको क्या क्या हो सकता है, कोई भी कभी भी इसमें आपका।
या तो आपका एक या एक से अधिक, एक से अधिक, ध्यान देना ये परिभाषा आपको कंप्लीटली, एक या एक से अधिक, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, एक या एक से अधिक, दो या दो से अधिक पदार्थ, क्या पदार्थ, दो या दो से अधिक पदार्थ, पदार्थ आपस में क्रिया करके, क्या आपस में क्रिया करके, आपस में, आपस में क्रिया करके, क्रिया करके नया पदार्थ बनाए, नया पदार्थ बनाए, ठीक है, नया पदार्थ बनाए या निर्माण करता है, पदार्थ बनाए या निर्माण करता है, निर्माण करता है, तो अभिक्रिया रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। मतलब हमें सीधी बात बोली जा रही है कि जब कभी भी एक या एक से अधिक हो, मतलब एक पदार्थ हो, दिमाग बैठाना, कोई एक पदार्थ हो या एक से अधिक पदार्थ हो, मतलब दो हो, दो हो या दो से अधिक पदार्थ हो, मतलब आपका एक हो या एक से अधिक, या तो एक हो या तो एक से अधिक मतलब दो हो, ये दो हो या दो से अधिक मतलब तीन हो या चार भी हो सकता है। एक या एक से अधिक, दो या दो से अधिक पदार्थ जब मिल करके कोई नया पदार्थ बनाता है, इधर आपका कोई नया पदार्थ बन जाता है, वो भी एक पदार्थ बने, दो पदार्थ बने, कोई फिक्स नहीं है, तब हमारा ये जो पूरा पूरा हमारा ये सारणी बनती है, मतलब जो हमारा रिएक्शन बनता है, जो हमारा ये एक यहाँ पर देख रहे होंगे एक हमारी लाइन तैयार होती है, ये रासायनिक अभिक्रिया वाली, मतलब यहाँ पर तत्व कुछ होते हैं, यहाँ पर आपका एच हो गया, यहाँ पर आपका सी एल हो गया, यहाँ पर ओ हो गया, कुछ ऐसे ही बन करके यहाँ पर एच सी एल ओ कुछ भी बन गया। अभी तो ऐसे गलत बना रहा हूँ, इसको मत समझना। तो ये तो आपका एक मैं आकार दे रहा था, तो इसको बोलते हैं रासायनिक अभिक्रिया। क्या बोलते हैं इसको? रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है। अब ये रासायनिक अभिक्रिया को पता हो गया, तो आपको रासायनिक अभिक्रिया में आपको समझना है कि रासायनिक अभिक्रिया में रासायनिक समीकरण क्या आता है। क्या आता है? रासायनिक समीकरण आता है। तो रासायनिक समीकरण दूसरा आपका आता है क्या? रासायनिक समीकरण, रासायनिक समीकरण, ठीक है, रासायनिक, रासायनिक समीकरण, रासायनिक समीकरण, ठीक है। रासायनिक समीकरण आपको यहाँ पर पढ़ना है। रासायनिक समीकरण में आपको क्या देखना है? रासायनिक समीकरण में आपको रासायनिक समीकरण जो होता है उसमें आपको बोला जाता है कि जब कोई भी आपका कोई पूर्ण मतलब कोई अभिक्रिया होती है, उसमें आपको होता है क्या? आपका अभिकारक होता है। क्या होता है? ध्यान दीजिएगा, उसमें आपका अभिकारक होता है। क्या होता है? अभिकारक। क्या होता है? अभिकारक और उत्पाद, और उत्पाद, और उत्पाद, अभिकारक और उत्पाद, अभिकारक और उत्पाद, उसमें दो चीजें होती हैं, अभिकारक और उत्पाद, ठीक है।
योम आपका कुछ आपका उसमें प्रतीकात्मक रूप में कुछ भौतिक अवस्थाएं होती हैं। तो अभिकारक और उत्पाद हो, कुछ प्रतीक हो, कुछ क्या हो, प्रतीक हो, ये सब मिला करके जो भी एक हमारा कहने का मतलब जो भी हमारा एक भौतिक अवस्था प्राप्त होती है, जो भी हमारी एक भौतिक अवस्था प्राप्त होती है, वो हमारी रासायनिक समीकरण होती है। रासायनिक समीकरण मतलब अभिकारक आपका इधर आपका कोई तत्व है, यहाँ से आपके दो तत्व हैं और ये रिएक्शन एक प्रतीक हो गया, इधर आपका कोई दो तत्व बना या एक तत्व बना, तो ये जो हमारा पूरा का पूरा हमारी अवस्था प्राप्त हुई, ये हमारी रासायनिक समीकरण हुई। क्या हुई? रासायनिक समीकरण हुई। ठीक है, तो ये चीजें आपने समझा। इसके बाद आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ, सॉरी थोड़ा सा कैमरा डिस्टर्ब हो गया, तो यहाँ पर अब आपको देखते रहना अगले पेज पर क्या बताने वाले हैं। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ आपको ये कितने टाइप का होता है, ये कितने टाइप का होता है। ठीक है, ये कितने टाइप का होता है, तो हम कितने टाइप का होता है इसको देखते हैं। सबसे पहला नंबर तो हम रासायनिक समीकरण में हम समझ लिए कि हमारा अभिकारक क्या होता है, उत्पाद क्या होता है। अभिकारक हमारा पहले होता है, जो एरो आपका होता है, एरो से पहले के अभिकारक होते हैं, एरो के बाद वाला हमारा उत्पाद होता है। अब इसमें हम जितने भी रिएक्शन होते हैं उन सभी को समझना है, एकदम कंप्लीटली आपको ढंग समझना है। सबसे पहले आपको समझना है क्या, <clears throat> संयोजन अपक्रिया। कौन सी अपक्रिया आपको समझना है? संयोजन अपक्रिया। ठीक है, यहाँ पर मैं इसको मिटा देता हूं। सबसे पहले आपको समझना है संयोजन अपक्रिया। पहला फर्स्ट आपको समझना है यहाँ पर फर्स्ट अपक्रिया संयोजन अपक्रिया। ठीक है, संयोजन अपक्रिया, संयोजन अपक्रिया। इसका दूसरा नाम अगर आप देखेंगे तो आपको योगात्मक अपक्रिया, क्या? योगात्मक अपक्रिया, योगात्मक अपक्रिया। ठीक है, इसी को हम दूसरा योगात्मक अपक्रिया भी दे सकते, क्योंकि सेम ही चीजें होनी है दोनों में। दूसरा हमें क्या पढ़ना है, दूसरा हमें पढ़ना है आपका संयोजन अपक्रिया के बाद आपको पढ़ना है वियोजन अपक्रिया। क्या पढ़ना है आपको? वियोजन अपक्रिया, वियोजन अपक्रिया। ठीक है, दूसरा पढ़ना है आपको वियोजन अपक्रिया। वियोजन अपक्रिया का हम अगर दूसरा नाम दें तो इसी को हम दे सकते हैं अपना उपघटन अपक्रिया, यानी अपघटन अपक्रिया, अपघटन अपक्रिया।
अपघटन अपक्रिया, ठीक है, ये हो गया। तीसरे नंबर पे हम दे सकते हैं अपना विस्थापन अपक्रिया। क्या दे सकते हैं? विस्थापन अपक्रिया, विस्थापन अपक्रिया, ठीक है। ये ये दो टाइप के हो सकते हैं। नंबर एक इसमें होगा आपका एकल विस्थापन, ठीक है, विस्थापन एकल विस्थापन अपक्रिया, इसको हम कट करें तो बताएं, छोड़िए इसको। विस्थापन अपक्रिया का दूसरा नाम हम दे सकते हैं प्रतिस्थापन अपक्रिया। क्या? प्रतिस्थापन अपक्रिया, प्रतिस्थापन अपक्रिया। इनमें हमें दो टाइप के मिलेंगे, एक एकल होगा और दूसरा आपका द्वि होगा। एकल में एक विस्थापन एक प्रतिस्थापन, और दो में दो विस्थापन और दो प्रतिस्थापन होंगे। और उसके बाद हमारा जो होगा यहाँ पर आपका अगला ऑक्सीकरण अपक्रिया। क्या? ऑक्सीकरण अपक्रिया, ऑक्सीकरण आपका चौथा होगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम चलेंगे अगले स्टेप पर तो हमारा होगा यहाँ पर आपका पांचवा आपका अपचयन अपक्रिया। क्या? अपचयन अपक्रिया, ठीक है, ये हो जाएगा आपका अपचयन अपक्रिया। ऑक्सीकरण अपक्रिया को हम दूसरा नाम देंगे, ऑक्सीकरण अपक्रिया जो है ऑक्सीकरण अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अभिक्रिया का हम दूसरा नाम देंगे उपचयन अभिक्रिया। क्या? उपचयन अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद इसका हमारा अपचयन अभिक्रिया हो गया। उसके बाद छठवें नंबर पर आता है आपका ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ठीक है। इसके बाद आपका आता है सात नंबर पर ऊष्माशोषी के बाद आता है ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, ठीक है, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया। तो ये इतनी टाइप की अभिक्रियाएं हो गई, आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको पढ़ना है एक संक्षारण पढ़ना है। क्या पढ़ना है? संक्षारण पढ़ना है। और उसके बाद आपको इसमें पढ़ना है विकृत गंधिका, विकृत गंधिता, ठीक है। इतनी चीज़ें अगर आपने पढ़ ली तो इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर एक एक चीज़ को हम डिस्कशन अगर करें तो आपको ऐसे ही basic से मैं समझाता हूँ, समझ लेंगे तो ठीक है, नहीं कोई बात ही नहीं है। तो।
चलिए देखिए, सबसे पहला काम क्या है, संयोजन अपक्रिया। आपको यहाँ से देखिए, संयोजन का मतलब होता है योग। क्या करना है, योग करना है। योग, योग का मतलब जोड़ना है। इसको क्या करना है, जोड़ना है, ठीक है, दिमाग बैठा लीजिएगा, जोड़ना है मतलब plus करना है। जब plus किसका करते हैं, एक का तो plus होगा नहीं, दो का होगा, तीन का होगा, आगे सभी का होगा। यहाँ पर योग लिखा है वैसे भी, मतलब इसमें दो अभिक्रिया, मतलब दो तत्व होंगे, दो या दो से अधिक तत्व होंगे आपका, इसमें दो तत्व हो सकते हैं। योगात्मक संयोजन अपक्रिया में क्या होगा, दो या दो से अधिक अधिक अभिकारक हों। अभिकारक कितने हो, दो, एक हो उसके बाद plus एक और हो, दो हमारे अभिकारक हो गए। कितने अभिकारक हो गए, दो अभिकारक। अभिकारक को हम तत्व योगी भी कह सकते हैं, यानी दो या दो से अधिक तत्व, दो या दो से अधिक अभिकारक या दो या दो से अधिक यौगिक मिल करके क्या बनाए, एक नया उत्पाद बनाते हैं, एक नया उत्पाद बनाते हैं, यानी एक नए उत्पाद का निर्माण करते हैं या एक नया यौगिक बनाते हैं, एक नया यौगिक बनाते हैं। ये हमारा हो जाता है यो संयोजन अपक्रिया, यानी योगात्मक अपक्रिया। दो मिला करके एक बन जाए, दो तत्व मिलाकर दो हो या दो से अधिक हो, दो या दो से अधिक तत्वों मिल करके एक बना दे तो हमारा हो जाता है संयोजन अपक्रिया। सेम इसी का हमारा अपोजिट होता है वियोजन अपक्रिया। इसमें आपका कोई एक अपक्रिया, मतलब कोई एक ही हो, कोई इसमें एक ही हो, मतलब एकल पदार्थ हो और इसको हम तोड़ करके दो पदार्थ में निकाल दे, मतलब दो पदार्थों में निकल जाए तो ये होता है हमारा वियोजन अपक्रिया, यानी अपघटन अपक्रिया। तो आपको इसको इस तरीके से लिखना है, ठीक है। जब दो या दो से अधिक पदार्थ हो, इसमें आपका एक एक यौगिक हो, कोई एक ही यौगिक हो, वियोजित हो करके दो या दो से अधिक पदार्थ बन जाए तो ये हमारा वियोजन अपक्रिया होगी बेटा। अब आता है विस्थापन अपक्रिया। विस्थापन अपक्रिया और प्रतिस्थापन। विस्थापन का मतलब है, होता है कि किसी को धक्का दे करके हटा करके क्या हटाना, और प्रतिस्थापन का मतलब होता है, प्रतिस्थापन का मतलब होता है जगह लेना, स्थान लेना, स्थान लेना, स्थान लेना। दिमाग बैठाइए, ये काम क्या करता है, ये जगह से हटाता है और जगह जब ये हटा देगा तो ये स्थान आके ले लेगा, एक जगह छुड़ाएगा दूसरा स्थान ले आएगा। मतलब विस्थापन अपक्रिया में विस्थापित करना और प्रतिस्थापन में उस जगह पर स्थापित करना, ऐसा होगा विस्थापन अपक्रिया या प्रतिस्थापन अपक्रिया। वह अपक्रिया जिसमें एक तत्व या एक पदार्थ किसी दूसरे तत्व को यौगिक से हटाकर उसका स्वयं स्थान ले ले तो वह प्रतिस्थापन हो जाता है। एक स्थान, एक तत्व से किसी को विस्थापित कर दे तो विस्थापन, और उसका स्थान कोई दूसरा तत्व आके ले ले तो वही प्रतिस्थापन। अगर एक पदार्थ का हो रहा है तो एकल विस्थापन एक पदार्थ का होता है, और अगर दो पदार्थ का हो रहा हो तो द्विविस्थापन, ठीक है। एक पदार्थ का मतलब आपने यहाँ पर एक तत्व लिया, इसमें आपका दो पदार्थ जुड़े हुए हैं। सेम ऐसे ही देखिए, यहाँ पर आपका एक तत्व है, इसमें दो पदार्थ हैं, इसमें आपके दो दो पदार्थ हैं, एक एक साथ में। और यहाँ पर आपका फिर से तत्व बन रहा है, मैं इसको दे देता हूँ चार कोने का, ठीक है। और इसको मैं देता हूँ गुणा का चिन्ह, इसको मैं देता हूँ गुणा का चिन्ह, और इसको मैं दे देता हूँ आपका, इसको मैं देता हूँ plus का चिन्ह, किसका देता हूँ, plus का चिन्ह। अब दिमाग लगाइए, देखिए यहाँ पर कैसे बनेगा, यहाँ पर कुछ इस तरीके से बनेगा। मैं इसमें भी यही सारी चीजें डिस्कशन कर देता हूँ। देखिए ये इसमें जो plus है गुणा के साथ है, plus जो है गुणा के साथ है। अब ये plus जो है हटा दे, इस plus को कोई हटा दे रहा है, इस plus को ये गुणा हटा दे रहा है, मतलब विस्थापित कर रहा है। इस plus को हटाएगा तो किसके पास आएगा, इसके पास। तो ये बोलेगा जगह मेरी फुल है तो आप भी हटो, तो ये वर्ग को इसको इसको हटा देगा, इसको इसको जब हटा देगा तो ये वाला जगह यहाँ पर आके ले लेगा और ये वाला आपका जगह यहाँ पर, मतलब मेरा गुणा के साथ में चला आएगा चार वर्ग वाला, और इसके बाद आपका इसके साथ चला जाएगा आपका plus वाला। तो यही होगा, एक जगह दूसरी जगह लेते, ये होगा प्रतिस्थापन और विस्थापन। बस इसको आपको रिएक्शन में चेंज करना होगा, यानी कि आपको ए बी सी डी में जो होता है रिएक्शन उनमें चेंज करना होगा। मैं फास्ट तरीके से पूरा कंप्लीट कराना चाहता हूँ ताकि पूरा पूरा आपको यहाँ पर पूरा हो जाए। अब बचता है आपका ऑक्सीकरण अपक्रिया। ऑक्सीकरण अपक्रिया मतलब उपचयन अपक्रिया। इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन का योग होता है। क्या होता है, ऑक्सीजन का योग होता है, ऑक्सीजन का योग हो तथा हाइड्रोजन का ह्रास हो, हाइड्रोजन की कमी हो, हाइड्रोजन इसमें से निकले, हाइड्रोजन इसमें से निकले, ये काम आपका होना चाहिए। उपचयन अपक्रिया में क्या होता है आपका, इसमें ऑक्सीजन का योग होता है और हाइड्रोजन का इसमें आपका निकलना होता है, हाइड्रोजन का निकलना होता है, ह्रास होता है, कमी होती है, ठीक है, ये ध्यान देना। इसमें आपका योग होता है ऑक्सीजन का, तो ये होता है उपचयन अपक्रिया। ये क्या होता है, उपचयन अपक्रिया। सेम इसी का विपरीत में आपका यहाँ पर होता है। अपचयन में क्या होता है, इसमें हाइड्रोजन का योग हो, इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन का योग हो और आपका ऑक्सीजन का ह्रास हो, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान देना है। ये हो गया अपचयन अपक्रिया। ऊष्माशोषी अपक्रिया आती है। ऊष्माशोषी अपक्रिया में क्या होता है कि जब ऊष्मा जो है शोषित हो, ऊष्मा क्या हो उसमें अवशोषित हो, वही अपक्रिया जिसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है वो ऊष्मा क्षेपी होती है। और जो ऐसी अपक्रिया जिसमें ऊष्मा अवशोषित हो तो उसमें ऊष्मा जो है इसमें ऊष्मा अवशोषित हो, ऊष्मा क्या होती है, अवशोषित होती है, ऊष्मा अवशोषित होती है, ठीक है। यानी कि इसमें ऊर्जा जो होती है ये हमारी ऊर्जा किसमें लिखी रहती है, ये हमारी ऊर्जा इसमें जो लिखी जाती है वो हमारी माइनस के साथ, जैसे 4.8 कैलोरी ऐसे कुछ लिखा हो तो कुछ इस तरीके से लिखी हो, ये माइनस में लिखा होता है इसमें। परंतु इसमें जो होता है ऊष्मा, इसमें जो होता है आपका ऊष्मा कैसे होता है, ऊष्मा इसमें जो होता है इसमें आपका ऊष्मा आपका मतलब plus में उस ऊष्मा इसमें जो होता है आपका ऊष्मा क्षेपी में इसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसमें ऊष्मा, ऊष्मा क्या होती है, उत्पन्न होती है, ऊष्मा उत्पन्न होती है। उत्पन्न होने का मतलब plus में होती है, plus में होती है मतलब इसमें जैसे आपका कुछ कैलोरी ऊर्जा आपका इसमें निकले तो कुछ कैलोरी ऊर्जा इसमें निकलती है।
तो ये आपका उष्माक्षेपी अपक्रिया, उष्माशोषी अपक्रिया, यहाँ पर उष्माक्षेपी इस तरीके से उष्माक्षेपी। संक्षारण और विकृत गंध, संक्षारण का मतलब होता है जंग लगना, क्या होता है? जंग लगना। और विकृत गंध का मतलब होता है बदबू देना, गंध उपस, गंध बनना, गंध बनना, ठीक है, गंध बनना, जंग लगना एंड गंध बनना। बात को समझ गए होंगे अब कैसे कैसे जंग लगना। जंग लगना संक्षारण में कैसे होता है आपको पता होना चाहिए कि संक्षारण जब कोई धातु अपने आसपास अम्लीय आर्द्रता, मतलब कोई अम्लीय चीजें उसमें आपको मिल जा रही हैं, आर्द्रता कुछ नमी पा जा रही है, कुछ इस तरीके की चीजें उसमें हो रही हैं, और तब वह क्या हो जाती है, संक्षारित हो जाती है, मतलब उसमें जंग लगने लगती है, वो एक एक उसका क्षरण होने लगता है और उसमें कमी होने लगती है, उसकी परत जो है उतरने लगती है, वो खत्म होने लगती है। तो इस प्रक्रिया को हम संक्षारण कहते हैं। और इसको हटाने के लिए इसमें कुछ चांदी के ऊपर कुछ काली परत लगा दी जाए और उसमें तांबे के ऊपर कुछ हरी परत दे दी जाए, मतलब कोई भी धातु हो कुछ अदर धातु का उसमें परत चढ़ा देना, ये होता है संक्षारण का, संक्षारण को दूर करना, मतलब संक्षारण से बचाना। संक्षारण मतलब जंग लगना, जंग लगना समझ रहे हैं, मतलब उसमें नमी भी पा जाए, वायु की उपस्थिति में ऐसी क्रियाएं हो तो वो होता है हमारा संक्षारण। ये चीजें होंगी। विकृत गंध क्या क्या होता है, विकृत गंध क्या आप समझ रहे होंगे, ये होता है ऐसी प्रक्रिया जो कि वसायुक्त हमारी जो भोजन होते हैं, जो सामग्री होती है, कुछ आपको खाने पीने वाली चीजें जो होती हैं वो खराब होने लगती हैं, उसमें का जो स्वाद होने हो लग, होता है वो खराब हो जाता है और गंध बदबू देने लगती है, गंध में परिवर्तन हो जाती है। यही पदार्थों का जो हमारा आ, ये पदार्थ जो होता है हमारा ऑक्सीजन से अपक्रिया कर लेता है, कि ऑक्सीजन से अपक्रिया करके ऑक्सीकरण कर देता है और जिसके कारण से विकृत गंधिका बन जाती है। विकृत गंध का मतलब वो होता है आपका गंध देना। तो ये चीज़ें आपका इतना इसमें हमने पूरे चैप्टर को कंप्लीट करने की फुल ट्राई किया। यहाँ पर आपको इतना ही क्वेश्चन अपने लेवल से पढ़ लेना, अपनी किसी बुक से तैयार कर लेना है। क्वेश्चन आपको इसी इतने में से पूछे जाने वाले हैं, पक्का चार नंबर तो आपको फिक्स ही है, हो सकता है अच्छा नंबर भी आपको मिल जाए। तो कम्प्लीटली आप इसको एक बार रेडी करिएगा। मैं सेकंड पार्ट को, दूसरे पार्ट का भी मैं एक बार फिर से वन शॉट वीडियो में कुछ अच्छी चीज़ें लेकर आऊँगा, तो ज़रूर मेरे चैनल से जुड़ जाइएगा। आपको बहुत अच्छा मैं समझाने की ट्राई किया ताकि आपको चीज़ें समझ। मैं इसका पीपीटी के रूप में लेकर आऊँगा, लेकिन अभी क्या है पीपीटी तैयार करने में मुझे बहुत टाइम लग जाता है, इसलिए उसको मैं नहीं बना रहा हूँ। बाकी उसमें अगर बताऊँ तो आपको मज़ा आ जाएगा, पक्का मज़ा आ जाएगा, क्योंकि बताने में और साथ ही साथ देखने में दोनों में मिला करके आपको।